इंद्रेश जी आपने बातों बातों में बहुत बारी आफ्टर लाइफ की का जिकर करा जब इस लोग से वहाँ जाते तो मैं जानना चातों कि होता क्या है अचली जब हम हमारी मृत्तियू हो जाती है तो शास्त्रों में क्या कहा गया है आपको क्या नौलेज है कुछ बताओ आफ्टर लाइफ के बारे में जब मृत्तियू हमारी हो जाती है उसके बाद में हमारे कर्मों का पूरा रजिस्टर उठाते हैं चित्रकेतु जी ब्रह्मा के पर्सनल एसिस्टेंट हैं चित्रकेतु उनके पास सबका लेगा जो खा रहत नर्क में बोलते हैं कडाई में डाल देते हैं खोलते हुए तेल में वाल देते हैं या हमने जो जो लाइफ में किया यहां पर वो सब हमको भोगना पड़ता है स्वर्ग में बताते हैं कि बुढ़े नहीं होते उड़ाडी मूच नहीं आती कितना भी खालो पेड़ बढ़े और देखने के बाद में उसका बताते हैं इतने पाप किया इतने पाप के लिए इसको नर्ग जाना पड़ेगा इतना पुन्य किया इसके लिए स्वर्ग जाना पड़ेगा तो उसके लिए क्या करते हैं वो उसको यातना देह देते हैं नया एक इन्वेंशन एक शरीर दिया ज पीटने पर दर्द पूरी होगी लेकिन मरेगा नहीं बस उसकी यह खासियत है पाड से फैंक दो नदी में डुबा दो पीड़ा तडफन और जलन जो भी होती है लगने पर शरीर उस सब होगी उसको मरेगा नहीं मतलब बोले गुरुजी कि जब श्लोग सुना रहे थे जब व्यक्ति नरक में यातना भोगता न तुम्हां यम्राज से बार बार मुझे मार दू मैं मर क्यों नहीं रहां हूँ हुए एक प्रकार से शुटका रहा है चीजों से उसको जीवित रक करके वह सबusta यातना या Arts शरीर से भोग देखो कितना भी खिला कितना भी पिलाओ कितना भी कुछ भी करा वह कभी थकेगा नहीं कभी मोटा नहीं होगा कुछ भी चीजों से त्रप्त नहीं होगा तो यह नर्ग स्वर्ग के concept पर अगर आप ब्रंदा बनाते हो अगर कथा सुनते हो तुम्हां तीसरा कॉंसेप्ट है वो है वहिकुंट नर्ग जाने वाला स्वर्ग जाने वाला दुबारा जन में लेता है पर वहिकुंट जाने वाला पुनर जन में नहीं लेता है वह ठाकुरजी के संगी रहता है वहिकुंट कौन जाता है जिसने जीवन में खूब साधना की खूब स्वास निकलने से पहले अंतिम उसने भगवान को याद किया यह बहुत डिफिकल्ट है आदमी अपने अंतिम समय में भगवान को याद नहीं कर पाएगा पूरी लाइफ याद कर लेगा अंतिम समय कोई श्रेष्ठ ही होगा जिसको ठाकुर जी चाहेंगे वह याद कर लेता वह फिर वैकुंट जाता है उसको फिर दुवारा प्रद्वी में याद वह कब आएगा जब ठाकुर जी आएंगे ना भगवान कई कोई सखा मित्र माता पिता या कोई ऐसे वैकुंट में अभी हूंगे हजार देड़ हजार लोग बहुत मन करता ना कि तुम हमारे पिता ज लेकिन यह फेक्ट है कि भगवान की जो लीला होते ना ठाकुर जी पहले प्रिप्लैंड कर लेते हैं ऐसा ऐसा करेंगे और उसका कारण के वली होता है कि हमारी लीला के बाद में लोगों को इस से ज्ञान मिले कि हमें करना क्या है तो यह तीन कॉंसप्ट होते हैं स्वर्ग नर्क और वैकुंठ वैकुंठ जाने वाले का जन्म नहीं होता दुबारा वो भगवान जब आते हैं लीला करने जैसे अब कल की अवतार होगा तब ठाकुर जी के साथ में जो जो पदारेगा प्रत्वी पर उनके मा बनके पिता बनके भाई बनके सखा बनके शत्रू बनके सब वहीं से आएंगे और सब लीला होगी वैसे कल योग का एंड देखा जाए तो बहुत बुरा है क्योंकि और अभी बहुत दूर भी है अभी बहुत लंबा चलेगा बहुत लंबा है हम लोग बहुत सभी समय पर निपड जाएंगे